And welcome to my channel. So आज हम GST के अंदर compositeSupply और Mixed Supply होती है, इसका डिफरेंस आज जानने की कोशिश करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना लेक्चर। compositeSupply क्या होती है? compositeSupply वो गुड्स होते हैं जिन गुड को आप अलग करके नहीं सोल्ड कर सकते, वो सेट में ही मिलते हैं, वो आपको अलग नहीं मिलेंगे। जैसे आप अगर होटल में जा रहे हैं तो होटल की तो सर्विस आपको मिलेगी ही मिलेगी, साथ में फूड भी मिलेगा। आप इन दोनों चीज़ों को अलग नहीं कर सकते। अब मान लीजिए यहाँ पे लाइट लगी है, उसको अलग नहीं कर सकते, यहाँ पे एसी लगी हुई है, आप उसको अलग नहीं कर सकते हैं। ये हमेशा सेट में ही मिलते हैं। मान लीजिए अगर आप एरोप्लेन से जा रहे हैं तो आपका तो एरोप्लेन का टिकट लगेगा ही, साथ में फूड की भी सर्विस आपको मिलती है। तो ये हम अलग करके नहीं बेच सकते, ये साथ में ही मिलते हैं। तो ये compositeSupply हो गई। तो यहाँ पे हम कहाँ किस चीज़ पर टैक्स लगाएंगे? प्रिंसिपल सप्लाई पे, मतलब कि जो मेन सप्लाई है। यहाँ पे होटल मेन है तो हम होटल पे GST लगाएंगे, जितनी भी GST लगती होगी, ना कि फूड पर। अगर हम एरोप्लेन से जा रहे हैं तो प्रिंसिपल वहाँ पे क्या चीज़ है, मेन चीज़ क्या है, मेरी एरोप्लेन की सर्विस। तो हम एरोप्लेन पे GST का अमाउंट लगाएंगे, ना कि जो हम एरोप्लेन में बैठकर फूड खा रहे हैं। तो चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं जो कि है mix supply. Mix supply are of goods which can be easily separated. Mix supply क्या होता है? उन गुड्स का जिन्हें हम ईजिली अलग कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर आप मैकडोनल्ड में गए तो आपको बर्गर मिला, आपको कुछ ड्रिंक मिली, बेवरेजेस मिला, पिज़्ज़ा मिला, तो हम किस पे GST लगाएंगे? जिस सामान पे सबसे ज़्यादा GST का परसेंटेज होगा हम उसी सामान का जो परसेंटेज है, मान लीजिए सबसे महंगा जो GST है वो हमारा है 18% का, तो हम क्या करेंगे, सारे पर ही 18% का GST लगा देंगे। होप आपको compositeSupply और Mixed Supply शॉर्ट में समझ में आएगा। कोई भी डाउट है ask me the comment section. Till then bye bye, thank you.